आइए देखते हैं अपना question number 17 of exercise 5.2। देखिए जरा, क्रॉप होगा नहीं होगा। वो आपसे कह रहे हैं फाइंड the 20th, बेटा Ayush, find the 20th term from the last term of the AP this. दो तरीके से बेटा बताया था, दोनों तरीके से करके दिखाता हूं फटाफट, ठीक है। जो आपको बेटर लगे उससे कर लेना। मैंने आपको बताया था एक तो लास्ट टर्म लिख लो, एपी की क्या कर लो, लास्ट टर्म। लास्ट टर्म कितनी है 253। और क्या लिख लो, कॉमन डिफरेंस। डिफरेंस क्या है बेटा यहां पर 8 माइनस 3 5। और आपको निकालनी है क्या, 20th term from last, 20th term from last. उसका फॉर्मूला आपको बताया था मैंने, AN is equal to L minus N minus 1 into D, ठीक है। ये फॉर्मूला बताया था, अगर ये फॉर्मूला याद है बड़े आराम से कर लोगे आप। 20th term from last, last L की वैल्यू कितनी है बेटा 253। L क्या है भाई यहां पर, लास्ट टर्म, माइनस N की वैल्यू कितनी है भाई 20th, D की वैल्यू कितनी है 5। 253 माइनस यहां पे कितना आ रहा है 19 इंटू 5, 19 इंटू 5 कितना होता है, हाँ जी 9 5 ज़ा 45, कैरी 4 और 5 5 9, 90 5 45 4 95, ठीक है। अब क्या होगा जरा देखिएगा, इन दोनों को माइनस कर दो, 13 माइनस 5 कितना हो जाएगा 8, 4 14 माइनस 9 कितना हो जाएगा 5, और यहाँ पे 1 का 1 रह जाएगा। इसका मतलब ये है कि 20th term from last is कितनी 158। एक तो ये तरीका है फर्स्ट मेथड। सेकंड मेथड क्या है, रिवर्स the AP. क्या कीजिए, रिवर्स the AP. AP को पकड़ के घुमा दो। जब एपी को आप बेटा चेंज करोगे तो होगा क्या, एपी कैसी बन जाएगी जरा देखिएगा। 53 यहां पर आ जाएगा 253, और आगे क्या आ जाएगा 13, फिर क्या आ जाएगा 8, फिर क्या आ जाएगा 3। अगर आप इस एपी को ऑब्जर्व करें तो 5 5 5 5 बेटा क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। तो इसमें से अगर आप 5 माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा 248। क्या आ जाएगा 248। ठीक है, अब आप क्या करें, अब आप ए निकालें। देखो इधर से जो 20th term from last है, 20th term from last, जब आप इसको घुमा दोगे तो 20th term from starting बन जाएगी या नहीं बन जाएगी? ए की वैल्यू हो गई 253। डी क्या होता है, देखो इधर A2 minus A1, 248 minus 253, solve करोगे डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी -5, और एन की वैल्यू कितनी हो गई 20। कोई दिक्कत? अब फॉर्मूला लगा दो। 15th term का फॉर्मूला क्या होता है, a plus 14d, A15, a की वैल्यू कितनी है जरा देखो 253, और यहां पे क्या आ जाएगा प्लस 14 इंटू डी, डी की वैल्यू कितनी है -5। देखो ये माइनस अगर आप अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो क्या आ जाएगा 253 माइनस 14 इंटू 5। अगर आप ध्यान दें तो यही सेम सिचुएशन यहां पे बन रही थी, तो फॉर्मूला बेटा बिल्कुल सेम यही है। देखो अगर आप लास्ट इधर से देखोगे तो एल क्या बन रहा है आपका 253, जब आप इसको घुमा रहे हो तब भी यही केस बन रहा है, बस समझने का तरीका अलग है, अदरवाइज ये जो फॉर्मूला है वो यहीं से आया, कुछ भी नया नहीं है। तो अगर ये सेम है तो ये भी सेम आएगा और ये भी सेम आएगा। इसका मतलब 20th term बोली थी ना, ये 15 कहां से लिख दिया मैंने, क्या कर रहा हूं मैं, 20th term, 20th term, 20th term, ठीक है। और यहाँ पे क्या आएगा 19 आना चाहिए था, 19 आएगा भाई, 19 आएगा। 20th term from last बोला ना मैंने, 15 कहाँ से लिख दिया, ऐसे ही कुछ भी। तो 20th term बेटा कितनी आ रही है सॉल्व करके 158। समझ में आ रही बात यानी? तो 20th term from last is 158, ये आप लिखोगे। समझ में आ रही बात यानी? तो इस तरीके से करना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे बाय मिस्टेक मैंने 15 लिख दिया, पता नहीं कैसे लिख दिया, मेरे खुद नहीं समझ में आ रहा, चलो कोई बात नहीं, ठीक है, समझ गए ना। तो ये और ये मेथड बेटा एक ही है, अलग अलग नहीं है, प्लीज नोट it down.